Hello friends, gardening with Dipti में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है मोगरा का प्लांट। मोगरा या Jasmine का प्लांट जो है ये बहुत ही बेहतरीन प्लांट है। एक परमानेंट प्लांट की तरह हमारे गार्डन में रहता है, पर जो winter का टाइम आता है, ठंड में ये प्लांट जो है dormancy में चला जाता है। तो dormancy में जाने के बाद प्लांट्स बिल्कुल ग्रो नहीं कर पाता है। इसके जो जड़ें हैं वो बिल्कुल सुप्त अवस्था में चले जाते हैं और एक एक पत्ते धीरे धीरे ड्राई होकर गिरने लगता है, फिर डंडी ही बच जाती है और कभी-कभी हमें प्लांट को खोना भी पड़ता है। तो ये सारे परेशानियों से जो प्लांट झेलता है उससे हम अपने प्लांट्स को बचा सकते हैं थोड़ा बहुत केयर करके। तो ऐसे क्या केयर करना होगा और क्या इसको खाद देना होगा, क्या इसके ऊपर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना होगा या फिर प्लांट्स के सॉइल में देना होगा, उसके ऊपर आज का मेरा ये पूरा वीडियो है फ्रेंड्स। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। आपका एक लाइक और एक सब्सक्रिप्शन से मैं मोटिवेट होती हूँ, मैं आगे और भी नए नए वीडियोस आप सभी के लिए लेकर आ सकती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें करना होगा मिट्टी की कुड़ाई। तो आप अपने मिट्टी का अच्छे से कुड़ाई कर दीजिए। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है फ्रेंड्स, इसके वजह से मैं मिट्टी को ज़्यादा कुड़ाई करके उस मिट्टी को ड्राई नहीं कर पाऊँगी। तो आपके एरिया में अगर सूखा मौसम है तो आप आ, मिट्टी का कुड़ाई करके जहाँ तक जड़ें दिख रहे हैं वहाँ तक का मिट्टी को आप निकाल दीजिए और धूप में सुखा दीजिए एक दिन के लिए। और धूप में सुखाने के बाद जब मिट्टी अच्छे से सूख जाएगा उस मिट्टी का फिर से इस्तेमाल कीजिए और जड़ों को भी हवा मिल जाएगी। सॉइल में भी अगर फंगस वगैरह लगे होंगे तो वो सारे भी ख़त्म हो जाएंगे। इसीलिए आप अच्छे से मिट्टी का सबसे पहले कुड़ाई कर दीजिए फ्रेंड्स। कुड़ाई करना सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। और अभी हमें खाद भी देना है तो खाद देने से पहले भी मिट्टी का अच्छे तरीके से हमें कुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। कुड़ाई करने से और भी एक बेनिफिट है फ्रेंड्स, रूट को भी अच्छे से ऑक्सीजन मिल जाएगी और प्लांट को ग्रो करने में कोई तकलीफ़ नहीं होगी। दोस्तों सबसे पहले मैं ये कहूँगी कि जब भी आप winter का टाइम आ रहा है, आपको प्ला, प्लांट को जो आपका मोगरा का प्लांट है उसको पूरे दिन के धूप में रखना होगा। बिल्कुल भी आप छाए में मत रखिए, एटलीस्ट छन्नी छन्नी से धूप भी प्लांट को मिलना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, प्लांट को वाटरिंग, ओवर वाटरिंग मत कीजिए, अंडर वाटरिंग से भी प्लांट को बचा कर रखिए। ये प्लांट थोड़ा सा मॉइस्चर लविंग प्लांट है, पर winter के टाइम में ज़्यादा इसको पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हफ्ते में दो बार या तीन बार ऐसे ही पानी देना होगा। तो ओवर वाटरिंग से प्लांट को बचाइए, थोड़ा सा मॉइस्चर को मेंटेन करके, जैसे ही मॉइस्चर थोड़ा बहुत होगा सॉइल में, उसके बाद आपको पानी दे देना है फ्रेंड्स। इस तरीके से आप वाटरिंग करेंगे और पूरे दिन के धूप में प्लांट्स को रखेंगे और अभी एक बार आप अच्छे से इसमें खाद दे दीजिए ताकि इसका जो पत्ते होते हैं वो एक एक करके ड्राई होकर गिरेंगे नहीं। और पत्ते जैसे ही ठंड होता होगा, कितने कुछ जगह पर एक एक पत्ता ड्राई होकर गिरना शुरू कर दिए होंगे और बिल्कुल डंडा ही बच जाएगा और बिल्कुल भी उसमें पत्ते नहीं रहेंगे। तो ये जो आप जैसे ही देखेंगे कि पत्ते ड्राई होकर गिर रहे हैं, तुरंत ये काम अपने प्लांट्स के ऊपर कर दीजिए फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अच्छे से मिट्टी का कुड़ाई कर देंगे और कुड़ाई करने के बाद थोड़ा सा फंजीसाइड आप अपने प्लांट्स के ऊपर डाल दीजिए। किसी भी प्रकार का बाविस्टिन हो या फिर साफ का फंजीसाइड हो या फिर आपके एरिया में कोई और फंजीसाइड भी मिलता है तो वो आप आधा से एक चम्मच के करीबन प्लांटर के हिसाब से प्लांट का साइज़ के अकॉर्डिंग आप सॉइल के ऊपर स्प्रे कर दीजिए। उसके ऊपर ये जो दूसरा चीज़ आप देख रहे हैं, ये नीम का खल का पाउडर है फ्रेंड्स। तो नीम का खल भी फंगस को प्लांट्स में आने नहीं देगा, प्लांट्स को अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट करेगा और एक या दो चम्मच जो है नीम की खल का पाउडर आप अपने प्लांट्स के ऊपर डाल दीजिए। ये एक बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र भी है, नाइट्रोजन भी इसके अंदर काफ़ी अच्छे मात्रा में है। तो आप थोड़ा सा फंजीसाइड के बाद थोड़ा सा नीम का खल का पाउडर दे दीजिए और मिट्टी में अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। अब जो हम दोस्तों तीसरा चीज़ इसमें डालेंगे, अगर आपके पास बोन मिल है तो बोन मिल डालिए, अगर आपके पास हॉर्न मिल है तो हॉर्न मिल डालिए, अगर आपके पास फिश मिल है तो आप उसे भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। मैं यहाँ पर सबसे पहले हॉर्न मिल डाल रही डाल रही हूँ और ये जो है जड़ों को फास्फोरस देगी, उसके साथ साथ प्लांट का जो प्लांट में कैल्शियम का कमी नहीं होने देगा। तो आप बोन मिल को प्लांट्स में अगर आपके पास है तो डालिए, हॉर्न मिल भी है तो डालिए। ये जो आप फोर्थ चीज़ देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा रॉक फॉस्फेट का मैंने पाउडर डाल रही हूँ। रॉक फॉस्फेट में भी फॉस्फोरस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है और प्लांट्स को कैल्शियम भी बहुत ही अच्छे से मिलेगा और प्लांट हमारा जो है हरा भरा भी रहेगा। जड़ें जो सुप्त अवस्था में चले जाएंगे, बिल्कुल डॉर्मेंट हो जाएंगे, काम ही करना बंद कर देंगे, तो वो सारे सिचुएशंस यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेंगे। इतना ज़्यादा मौसम का प्रभाव प्लांट्स के ऊपर नहीं पड़ेगा फ्रेंड्स। और कैल्शियम फास्फोरस दोनों प्लांट का जो इम्यूनिटी बूस्टर की तरह प्लांट के ऊपर काम करेंगे और सॉइल में रूट बिल्कुल सुप्त अवस्था में नहीं जाएगा। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये सरसों की खली का पाउडर है फ्रेंड्स। सरसों की खली में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तीनों चीज़ भरपूर मात्रा में है और प्लांट्स को पोटेशियम की भी अभी ज़रूरत है, प्लांट को हरा भरा रखने के लिए नाइट्रोजन का भी ज़रूरत है और जड़ों को काम करने के लिए फास्फोरस का भी ज़रूरत है। और प्लांट को सबसे ज़्यादा गर्माइश जो चाहिए तो सरसों में गर्माइश सरसों जो है पैदा करेगा, इसलिए प्लांट्स के सॉइल में थोड़ा सा सरसों का जो पाउडर भी आपको अभी डालना होगा फ्रेंड्स। ये जो आखिरी चीज़ आप देख रहे हैं, ये चाय की पत्ती का पाउडर है, थोड़ा सा फ्रेश चाय की पत्ती। आप चाहेंगे तो इसमें थोड़ा सा हल्दी का पाउडर को भी ऐड कर सकते हैं। और चाय की पत्ती में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम भरपूर मात्रा में है। उसके साथ साथ सॉइल को ये सॉइल का जो पीएच है इसको बैलेंस करके रखेगा और सॉइल में भी टैनिक एसिड चाय की पत्ती में होने की वजह से सॉइल को एसिडिक बनाकर रखेगा, तो आपका सॉइल अल्कलाइन भी नहीं होगा और सॉइल में जड़ों की ग्रोथ जो है अच्छे से देखने के लिए मिलेंगे फ्रेंड्स। तो ये सारे चीज़ आपको अपने प्लांट्स के ऊपर एक एक करके डालना होगा। अगर आपके पास bone meal, horn meal, fish meal कुछ भी है या रॉक फॉस्फेट है तो इनमें से एक चीज़ भी अगर आपके पास है तो आप डालिए, या फिर आप कोई कैल्शियम रिच फर्टिलाइज़र को भी, फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र को भी आप डाल सकते हैं फ्रेंड्स। पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र के ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी, तो आप उसे देखकर भी आप प्लांट्स के ऊपर डाल सकते हैं। और इस वक्त पोटेशियम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपके प्लांट्स को चाहिए, फ्लावरिंग के लिए नहीं, प्लांट्स को हरा भरा रखने के लिए। अब मैंने देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे कलियाँ हैं और मेरे प्लांट्स के ऊपर कहीं पर भी कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। आपका प्लांट के ऊपर अगर कटिंग करना है तो आप कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए मैं एक प्लांट दिखा रही हूँ, कुछ पत्ते इसका ड्राई हो चुके हैं और देखिए पत्ते ड्राई होके नीचे गिर भी रहे हैं और रूट्स भी दिखाई दिख रहे हैं। तो इस प्लांट में सिर्फ मैंने वही चीज़ करूँगी और इसमें मैंने ऊपर से वर्मी कंपोस्ट को डालूंगी और इस टहनी को भी कट करूँगी। ऊपर एक फ्लावर खिलने वाला है तो इसलिए मैं अभी कट नहीं करूँगी। तो वो सारे चीज़ भी मुझे इसी प्लांट के ऊपर करना है। और इसका जो रूट जो दिख रहा है उसके वजह से मुझे वर्मी कंपोस्ट और सॉइल को भी डालना होगा। इस टाइम रिपोर्टिंग हम प्लांट्स का नहीं कर सकते हैं, कटिंग को भी हम ग्रो नहीं करेंगे, नर्सरी से नया प्लांट को भी लेकर आने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही जनवरी का टाइम आ जाएगा, जनवरी फरवरी, धीरे धीरे प्लांट हमारा ग्रो ग्रो करना शुरू हो जाएगा। हम फिर से अपने प्लांट्स को आ, मार्च के टाइम रिपोर्टिंग वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। ये सारे चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से पानी डाल देंगे प्लांट्स के ऊपर। और पानी डालने के बाद मैं यहाँ पर एक इंसेक्टिसाइड आपके साथ शेयर करूँगी फ्रेंड्स, इसको भी आप डाल दीजिए। पर ठंड के टाइम में प्लांट्स के ऊपर कुछ भी स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि जो प्लांट के पत्तियों के ऊपर काले काले कीड़े हो जाएंगे, फंगस लग जाएंगे, जो कि ज़्यादा प्लांट्स को और परेशानी में डाल देगा। तो ये जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये नींबू का पानी है। मैंने नींबू के छिलके के पानी को सात से आठ दिन तक भिगो कर एक बोतल में रखी थी। तो इस आप भी ऐसे ही अगर भिगो कर रखेंगे तो आपका ये एक बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइजर इंसेक्टिसाइड का काम करेगा। थोड़ा सा मैंने बेकिंग पाउडर को ली हूँ और नींबू का थोड़ा सा 50 से हंड्रेड एम एल तक नींबू का जो छिलके का पानी को ली हूँ और थोड़ा सा हाफ चम्मच यहाँ पर मैंने नीम ऑयल को मिक्स की हूँ। और सारे चीज़ों को एक से डेढ़ लीटर पानी में आप आ, मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद अच्छे से स्प्रे कर दीजिए फ्रेंड्स। ये सारे चीज़ आप अक्टूबर ख़त्म होने से पहले ही अपने प्लांट्स के ऊपर कर दीजिए। अगर आपके प्लांट को प्रूनिंग की ज़रूरत है तो प्रून भी कर सकते हैं। एक सेप आपको प्लांट प्लांट पर मिल जाएगी। उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी।